23 का ट्रेलर MP ने देखा MP तक पर पारशत का चुनाव जीता चुनाव जीतने के बाद जुलूस निकाला लेकिन जुलूस में जो कुछ हुआ उसके बाद जो है पुलिस ने जो किया वो मैं आपको बताऊंगा क्या हुआ ऐसे जुलूस में जिस पर पारशत पहुँच गए हैं चेल जी हां मामला शाजापुर का है यहां नगरपाल का के लिए चुनाव संपन हुए और मदगड़ना हुई और मदगड़ना के बाद जो है वाट कर्मां 12 से जो ये बताये गया है PFI के समर्थक SDPI से चुन नारे लगाए गए और उसके बाद जो है जो यहां पर और अनिसंगठन है वो भी विरोत के तौर पर उत्रे और उन्होंने ठाने जाकर FIR दर्जकरा दी इस तरीके के विवादित नारे को लेकर जिसके बाद पुलिस एक्शन में आई पुलिस ने पारशत को नैले में अज के बाद पर इनकी ने प्रत में रैली निकाली गई थी जो बॉर्ट नमबर 12 से अपने अभी नए पारशत ने उतुए हैं उनको आरोपी बनाया गया है और उन्हें अभी नियाला प्रस्तुत किया गया है जिसमें 188 और 253 बीकित हैं मामला पंजीमत किया गया है पुल्स की अधिकारी खुद सुई कारी और बता रही है इस बात की पुष्टी करती हुए पुल्स अधिकारी कह रही हैं एक यहां यहां पर इस तरीकी का विवादित नारा लगाया था。 इस बार फिर से बता दूँ शाजयपुर का ये मामला है जहाँ पर मदगणना हुई थी नगर नगरपालिका की 17 जुलाई को और यहाँ पर नगरपालिका की जो मदगणना है उसके बाद जो है जब उम्मिदवारों को विजाई घुशत किया गया तो ये जो पारशद है जलूस निकाला जलूस में विवादित नारे लगने का पहुंचा और FIR दर्ज कराई FIR दर्ज कराई जिसके बाद पुलिस भी हरकत में आई पुलिस ने जैसा मैंने आपको बताया शुरूबात में गिरफतार किया उसके बाद नैले में पेश किया जिसके बाद जेल फेजा गया है पारशत को लेकिन इस पूरी इस्तिती में अब ये बड़ा एक्शन लिया गया है क्योंकि वाकई सवाल उठ रहा था कि जुलूस निकालना तो ठीक है लेकिन जुलूस में इस तरीके का विवादित नारे लगने के लगाना कहां तक सही है खिलाल पुलिस ने इस मामली में एक्शन लिया है शाजापुर से आप तक पर पह हो चाहिए मासमाता मनुझ प्रोहित ने आप देखे रहें पी तक